मुझे नहीं लगता कि नरिंदर मूदी की तरफ से ऐसा कोई रिस्पॉंस आएगा हमारे मुल्क के लिए चायद आपको अच्छी लगे या नहीं लगे वो यह है कि हमें अपने तालुकात इंडिया से बेतर करने होगा आई-एम-फ ने आपको इसका बड़ा खरास है जो आप दे दिया है पहले ही कि वो यार फिनेशल इंसिचूशन हम और पुलिटिकल और्गनाजेशन नहीं है जब से मुदी सरकार आई है उन्होंने कश्मीर का नक्षा कैसे बड़ा जी उन्होंने तो कश्मीरियों के लिए बहुत अच्छी पुलिसी बनाई गई है वहां पर बहुत ज्यादा ड्वेल्मेंट की जा रही है आज की एक पता नहीं अगबार के अंदर एक एक ख़बर पढ़ी है नहीं पढ़ी है कि आई मेफ ने कहा है कि सी पैक पे कोई खर्चा नहीं होगा नहीं कियाओ है कि साथ अगर तजारत कोली जाए तो यह पूरे खिते Μेंट बहुत है कि मुझन के बारे मेरे मुरशित में शूरा जाफ का बाप होता है तो पता नहीं यह किस नशे में यह धुत होके फिर रहे हैं कोई बेरी समय से बार है और क्या यह मुस्तबिल कौन सा पाकस्तान किस किसम का पाकस्तान यह चाते हैं हमारे जो माली हालात हैं वो इतने कमजूर हैं कि जब हम किसी मुलक से तालुकाद बनाने के लिए खतर होता है कि शायद हम उन से नाराज हो तालीम से नाराज हो लिए इसलाम किस तीगे साथ को झाले क região долर करें? कि यह हमारे साथ बिजनिस करें, और भी नहीं है, हम वी नहीं सबस्सक्ति करें. कि हम उनके साथ जाना करें कुछ भी नहीं है हमारे पास नहीं आएगा नहीं रियक्षन वीडियो में जैसे जैसे पाकिस्तान के अंदर महंगाई बढ़ रही है खाने पीने की जो चीजे हैं उनकी कीमते लगातार इतनी जादा बढ़ चुकी है कि अब अगर पाकिस्तानियों से बारत के साथ ट्रेड को लेकर सवाल किया जाता है तो मुश्किल से कोई पाकिस्तानी मिलता होगा जो कहता है कि भारत के साथ ट्रेड नहीं करनी चाहिए सब के सब एक ही बात कर रहे है कि भारत के साथ ट्रेड करो किसी ने किसी परकार से प्राइम निश्टर मोदी जी को पाकिस्तान में लाओ रिस्ते को सुधारो ताकि पाकिस्तान में महंगाई को कंट्रोल किया जा सके तो इसी के ओपर ये वीडियो है पूरी देखना लाइक करना शेयर करना चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना तो चलिए वीडियो को शुरू करत अगवानिस्तान भी जा रहा है अमेरिका तक चैना तक जो है कितनी बड़ी एकोनमी है चैना की ठीक होगे टकनोलोजी के लिए आसे नबर वन अपना टकनोलोजी है ठीक है चैना की लेकिन चैना ने भी अपना गुड्रेट एक दी भारत के आगे इसकी यह रिसले लेकिन सरे इसकी अपने आपने आजाते हैं बिजनस के जो अपने मफादा देखने होते हैं तहले के लिए थैक है वो तो एक ना बिजनस मांड़ी worksों मैंडिया है तो झाइड का उम एगर प्रभ्रण के के सोंचना तो पना करता है। हम तेखें हना इंडिया जो है उसने जो है हर कउंट्री के साथ अपने रिलेशनशिप अच्छे रहे चे जारा था लेकिं चाई ना से भी जो है वो उनकी टेरेड जा आ जारी है तो खालिक कि हमें कुछ चीज़ों की जरूरत है कुछ चीज़ों की उन्हें जरूरत है हम भी लें देन की है तक तो ठीक है लेकिन हम सपोर्ट जो है ना वह इंडिया की वह अगर हम कहने हैं कि पाकिस्तान होते हुए कि हम इंडिया की सपोर्ट ले के कुछ बहन जाएंगे वह बात नही क्योंकि मुल्क के जो हालात है और मुल्क की जो तारीख है और मुल्क का जो फ्यूचर है कुछ ही नहीं पाकिस्तान के पास तो क्या नरिंदर मुदी क्या यह आप आके बिजनिस करेगा या कुछ और करेगा तो ऐसे आप सोच नहीं बंद कर दे जैसे हम नहीं सोचते जितने लोग है जितने देखने वाले लोग है वो भी ना सोचे के इंडिया हमारे साथ बिजनिस करे और बनता भी नहीं है हम डिजर भी नहीं करते हमारे पास कुछ भी नहीं है कि हम उनके साथ करें कुछ भी नहीं है हमारे पास नहीं है नहीं आएगा नरिंदर मुदी पाकिस्तान क पाकिस्ताने देखें जी वो इन्हीदन मुदी को अगर जो मुबारक बात दी है हमारे वजीरे अलम को छबाश श्रीफ साब को कहने का मकसद यह उन्होंने मारसे जादा मुलग अगे जा रहा है तरकी कर रहा है इंडिया आपको कैसे बता है सर देखें ना उनकी करंसी बढ़ जाता है हुड़ चला जाता है खाते हैं पीटे हमां को लाले पाफ देखें ना खांसाब झाल साब देखो मैं कितना बीचे ले गए हैं कैसे बीचे लेगे उन्होंने हाथ नहीं मुलाते किसी के साथ किसी के तक उस्तोगू नहीं करते हैं 500 साल बर्बाद कर दिया बहुत गल्ब फैसला था है अमरान कान साब कामभी बर्बाद करता है मुलक को बहुत पीछे ले गिया हो कहने का मकषद एक है उन्हें अपनी कौम को आगे लेकि जाने का शुख है उन्हें दुनिया ने जिस त्रीके से भारत को जलीलोख वार इस रिजन को किया फार्न इं यही सबसे बड़ा difference है, जब हम यह चीजें लागिसी का शौक होगा, हम कपड़ों के शौक से निकलेंगे, गाडीओं के शौक से निकलेंगे, तो फिर दुनिया देखेंगे, वो दुनिया देख चुके हैं, देख रहे को, यहीं सबसे बड़ा difference है मेरे ख्याल में और मेरी दूआ है कि शायद हमें भी खुडा अतला जो है वो सन से एक आश न करआ है तालीम बहुत हैं हमारे पास पैसा भी बहुत है पैसा भी बेस्मेंटों में पड़ sablot हमारे पास सिरफ ही नहीं है तो प्राइड नहीं है लेगसी का शौक नहीं है यह कमी है हमारे अंदर मेरे ख्याल में और हमारे यह कभी कोई डौक्टर जैशनकर हमें हासल नहीं होंगे हमें हमें अध्युकेशन के लियाज से तो भात ज़्यादा लोग हैं जहां इसलाहबाद में बैठी हैं पी एजडी हैं सारी हरवर्ड की आपके पास बहुत लेकिन आपकी शौप कौछ और नापने तरक्की बहुत की है लेकिन पाकिस्ताइन से बहरत के सब्सक्राइब, लूंदन पाकिस्टाइब, जिस्टाइष हमेशा कहता हूं कि हमें भी कोई चायवाला मिले, हमें भी को डाक्टर जे शंकर मिले, जो पाकिस्तार, आ मैं, देखें, मेरे बचे लॉंडे लपाड़े, मेरे पीछे पढ़ जाते हैं, बार बार पढ़ते हैं, मैं उनसे कहूँगा कि गूगल करके देखो यार, कि तुम्हारी establishment, तुम्हारे judges कहा मैठे, सारा भारत के अंदर मैठे, तो दोस्तों, I hope कि आपको इस वीडियो जरूर पसंद आई होगी, और जैसा कि आपने इस वीडियो के अंदर भी देखा है, और और भी आपने कहीं सारे यसी वीडियो देखी होगी, जहां पर पाकिस्तान की मीडिया के अंदर, भा अगर हम भारत सरकार की बात करें, तो भारत सरकार ने भी अपनी तरफ से क्लियर कह रखा है, पाकिस्तान को कि भाया, जब तक आतंगवाद पर कंट्रोल नहीं करोगे, तब तक जो है ना, किसी भी परकार की आपके साथ कोई बातचित नहीं होने वाली है, और दूसरी बात ट्रेड जो बंद की थी, वो पाकिस्तान ने की थी, भारत की तरफ से ऐसा कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया था, तो अब अगर पाकिस्तान फिर से ट्रेड शुरू करने की बात भी करता है भारत के साथ में, तो ट्रेड भारत की सर्तों के साथ ही शुरू की जाएगी, त पाकिस्तान के जो वहां की जो कंपनिया है जो इंपोर्ट करवा रही है बारत की दवाईयों को वो पेमेंट काफी जदा बकाया है वो पेमेंटी जमा नहीं करवा रहे हैं और यह मुद्दा बारत की संसत के अंदर भी उठाया गया था तो यह तो पाकिस्तानियों के हालात बाकि आपने पूरी वीडियो देखी है अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके जरूर बताना हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद